तो आज हम स्टार्ट करेंगे class 10 के chapter number 6 life processes से। बट इस चैप्टर को स्टार्ट करने से पहले मुझे ये बताओ कि लिविंग ऑर्गेनिज्म और नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म इन दोनों में अंतर क्या होता है। अब आप में से काफ़ी बच्चे कहेंगे यार लिविंग ऑर्गेनिज्म वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि मूव कर पाते हैं, बातें कर पाते हैं, चल फिर पाते हैं, कुछ कर पाते हैं। और नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि कुछ नहीं कर पाते, एक जगह स्टेबल रहते हैं, मूव भी नहीं कर पाते, कुछ नहीं कर पाते। बट एक बात बताओ, यहाँ पर मैंने आपको एक कार दी, उस कार के अंदर जब आप पेट्रोल डालते हो, डीजल डालते हो, सीएनजी डालते हो, क्या वो कार मूव कर पाती है? आप कहोगे यार मूव कर पाती है। अगर मैं आपके शरीर की बात करूं, आपके शरीर के अंदर अगर मैं आज से 10 साल पहले खाना डालना बंद कर देता, मतलब कि आपको आज से 10 साल पहले खाना बिल्कुल नहीं देता अभी तक, तो क्या आप जिंदा रहते? बिल्कुल नहीं जिंदा रहते, आप मर जाते, सीधी सी बात है। लेकिन आपकी कार भी फ्यूल लेने के बाद चल जाती है, आप लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, आप भी फ्यूल लेने के बाद ही चल रहे हो, तो आपके में और इन लोगों में अंतर क्या होता है? अब आप कहोगे नहीं हम मूव कर पाते हैं। आपको मूव कराता है आपका ब्रेन। अगर आपका ब्रेन आपको मैं आपके शरीर में से ब्रेन निकाल लूँ तो उस कंडीशन में आप भी मूव नहीं कर पाओगे। वैसे ही अगर मैं यहाँ से कार में से अगर आपको निकाल दूँ, आप अगर उसके अंदर नहीं बैठो चलाने के लिए, तो कार भी मूव नहीं कर पाएगी। तो हम में लिविंग ऑर्गेनिज्म में मतलब और नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म में अंतर क्या होता है? मेनली अंतर है भाई जान का। ये बात गांठ बांध लो, ये पहला लेक्चर इसलिए कहीं अटक अटक के बोल रहा हूँ, बट इस चीज़ को समझो, हमारे में और उनमें जान का अंतर होता है। अगर मैं लिविंग ऑर्गेनिज्म में से जान निकाल लूँ, यानी कि वो मर जाए, सीधी बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है, वो मर जाए, तो उस कंडीशन में आप उसको वापस से ज़िंदा कभी नहीं कर सकते। लेकिन अगर हम कार की बात करें, इसके अंदर से मैं चाहे इसके सारे के सारे पुर्जे को निकाल करके रख दूं, अगर मैं नए पुर्जे भी डाल दूं तो हम इसको वापस से चला सकते हैं। यही अंतर है आपके नॉन लिविंग में और लिविंग में, कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के पास सिर्फ एक जान होती है, वो एक जान एक बारी निकल गई तो लिविंग ऑर्गेनिज्म का कोई वजूद नहीं है। आप उसके अंदर चाहे कितना भी नया हार्ट डाल दो, कितना भी नया किडनी डाल दो, कितनी भी नई सब चीज़ें उसके पूरी पुर्जे को नए नए फिट कर दो, आप उसको वापस से ज़िंदा नहीं कर सकते अगर उसके अंदर से एक बारी जान निकल गई। ये होता है लिविंग ऑर्गेनिज्म और नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म के बीच में अंतर। बट हम इतना डीप में नहीं जाएंगे, ये थोड़ा सा फिलोसॉफिकल हो गया। यहाँ पर समझो इसके एग्जाम्पल को, प्लांट आ गया आपका, <clears throat> यहाँ पे सॉइल नहीं होगा, यहाँ पे एनिमल होगा, ठीक है। यहाँ पे मैंने गलती से सॉइल लिख दिया। तो लिविंग ऑर्गेनिज्म के यहाँ पे उदाहरण होते हैं प्लांट और एनिमल्स, यानी कि हम लोग एनिमल्स के अंदर आते हैं, ह्यूमन बीइंग के अंदर आते हैं, बट एक ही चीज़ मान लो यार, ठीक है। और प्लांट इसके जो है वो एग्जाम्पल होते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म के। नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करें तो यहाँ पर ये इसके एग्जाम्पल है, सॉइल है आपका, वाटर है, एयर है, एटसेट्रा, कार है, लोहा है, कुछ भी हो सकता है। लिविंग ऑर्गेनिज्म का यहाँ पे एक चीज़ कही जाती है कि ये आपके मूव कर सकते हैं अपने आप से, अपने आप से ही कर सकते हैं क्योंकि ब्रेन आपके अंदर है।
ये बात समझ रहे हो ना, ब्रेन आपके अंदर है। आप कहोगे यार प्लांट कहाँ पे मूव करते हैं, तो प्लांट की बात करें तो अगर आप एक कैमरा लगा करके उसके पास रखो, कोई भी एक छोटा सा तुलसी का पौधा हो उसके पास एक कैमरा लगा करके रख दो चार महीने के लिए, ठीक है, चार महीने के लिए लगा करके रख दो, आपको ऑटोमेटिक उसके अंदर से एक ग्रोथ दिखेगी कि वो धीरे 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 करके बहुत ही स्मॉल स्मॉल पॉइंट में जो है वो ग्रो कर रहा है। ये बात आपको जब लगाओगे कैमरा तब पता चलेगी। वैसे नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात करें तो ये आपके खुद से मूव नहीं कर सकते, इनको मूव कराने के लिए कुछ ना कुछ चीज़ों की जो है वो ज़रूरत पड़ती है। अब इसके आगे देखते हैं living organism and their characteristics, मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म और उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को। सबसे पहली कैरेक्टरिस्टिक्स है कि मतलब लिविंग ऑर्गेनिज्म हम कब मानते हैं, they can move by themselves, ये मैंने आपको बता दिया। सेकंड है इसका they need food, energy, growth, maintain, मतलब एक second, they need food, air and water. बस यहाँ पर फूड का मतलब है कि जब आप फूड खाओगे तो उससे आपको ये तीन चीज़ें मिलेंगी जिसकी वजह से आपका शरीर जो है वो चल रहा है। अगर मैं आपको दस साल से खाना नहीं देता तो ना आपके अंदर एनर्जी होती, ना आपके अंदर ग्रोथ होती, ना आपके अंदर कोई मेंटेनेंस रहती, या तो आप नहीं ही रहते, सीधी सी बात है। तो यहाँ पर फूड आपको एनर्जी देता है जिससे आप काम कर पाते हो, वो आपको ग्रोथ करता है। अगर आप आज से दस साल पहले जाओ तो आप इतने से थे, मतलब एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं हम यहाँ पे, आप इतने से थे, उससे आप इतने बड़े हो गए, कैसे हुए? फूड की वजह से हुए ना, कुछ मतलब आपके अंदर कुछ ना कुछ चीज़ें जा रही थी जिसकी वजह से आपको कुछ ना कुछ फ़ायदा मिलते रहा। मेंटेनेंस की बात करें तो आपके शरीर का मेंटेनेंस ही करता है यार, आप देखते होगे अगर ये मेंटेन ना करे तो आप एकदम होगी भी शरीर आपकी लेकिन लुंज होकर के चलोगे, वो कोई फ़ायदा नहीं है। एयर और वाटर ये हमें जो है वो ज़रूरत पड़ती है हमें जीने के लिए, अगर हमारे पास ऑक्सीजन नहीं है तो हम नहीं जी सकते। अगला है इसका दे कैन ग्रो. एक सेकेंड, अगर आपको धुंधला दिख रहा है, एक सेकेंड, ये पहला लेक्चर है ना, इसको मैं ठीक करने की कोशिश करूँ। दे कैन ग्रो, ये आपके ग्रो भी कर सकते हैं, ये लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात कर रहा हूँ। इसके बाद है they can respond to changes around them, ये भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर एक नई चीज़ होती है। रेस्पॉन्ड का मतलब बताता हूँ आपको, जैसे मान लो आप बेंच पे बैठे हुए थे एक पार्क के अंदर, वहाँ पर एक बंदा आता है और झाड़ू लगाने लगता है। अब आप कहोगे कि यार तू पागल है, क्या कर रहा है तू, मेरे मुंह पे धूल आ रही है, समझ नहीं आ रहा तेरे को। इस तरीके से आप रेस्पॉन्ड करोगे जैसे मैंने अभी आपको रेस्पॉन्ड करके बताया। बट वहीं पे आपका जो बेंच बैठा हुआ था, एक नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म, बट वो भी आपका बैठा हुआ है, वो रेस्पॉन्ड नहीं कर पाएगा, वो नहीं कह पाएगा कि भाई तू क्या कर रहा है, तेरे को मैं नहीं बोलता तो तू ऐसे करेगा, ऐसे नहीं कहेगा बेंच। आप कह दोगे कि भाई तू क्या कर रहा है, तेरे को अकल है, तू मुंह पे मार रहा है धूल, लड़ाई भी हो जाएगी बट भाई बेंच नहीं लड़ेगा, वो सूंघ लेगा धूल को बट नहीं लड़ेगा, क्योंकि वो नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म है और आप हो लिविंग ऑर्गेनिज्म। इसके अंदर आपको मैं बताता हूँ सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये, ये और ये, इन तीनों को अगर हम मिला दें तो ये होता है आपका life processes chapter.
ये चीज़ आप ध्यान दो, life processes चैप्टर में कंप्लीट है। और इसकी बात करें कि रेस्पॉन्ड करने वाला जो सिस्टम है वो हम पढ़ेंगे आपका कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन वाले चैप्टर के अंदर। ये बात का ध्यान देना आपको, ये हम पढ़ेंगे कंट्रोल एंड कोऑर्डिनेशन वाले चैप्टर में। इसके आगे हम देखते हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पांचवा आपका दे रेस्पायर, मतलब कि ये लोग सांस भी ले सकते हैं। यहाँ पे सीधा है, हाँ सीधा है, ठीक है। हम लोग लिविंग ऑर्गेनिज्म रेस्पायर कर सकते हैं, मतलब कि ऑक्सीजन को ले सकते हैं। अगर हम बात करें नॉन लिविंग ऑर्गेनिज्म की, तो आप चाहे उनको ऑक्सीजन दो ना दो, वो ऐसे के ऐसे ही पड़े रहेंगे। दे एक्सक्रीट, दे रिप्रोड्यूस। और रेस्पायर की बात करो, एक्सक्रीट की बात करें, ये भी आपका life processes चैप्टर के अंदर हम पढ़ेंगे। ये आपके सारे के सारे बॉडी वाले पार्ट हैं। और रिप्रोडक्शन की बात करें, देखिए हम रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, लेकिन एक लोहा कभी भी रिप्रोड्यूस नहीं कर सकता। मैं अगर एक कार को कहूँ कि भाई देख मैं तेरे को खरीदा बीस लाख रुपए देके, अब एक काम करना, मैं तेरे को दो कारें देता हूँ, उन दोनों के साथ मिलके तो एक नया कार पैदा करते, वो नहीं कर पाएगा भाई। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि मैं आपको, आप लड़के हो तो एक आपको लड़की देता हूँ, आपको यहाँ पे एक सेकंड, हाँ, आपको यहाँ पे एक नया बच्चा पैदा करना है, आप कर दोगे क्योंकि आपके पास वो क्षमता है, वो कैपेसिटी है, बट एक कार के पास नहीं है, ठीक है। यहाँ पे एग्जांपल ले सकते हो, अगर आप फीमेल हो तो आपको मैं एक लड़का दूँ तो आप कर सकते हो, क्योंकि हम रिप्रोड्यूस कर सकते हैं। लिविंग ऑर्गेनिज्म के पास ये जो है वो एक क्षमता होती है, और ये हम पढ़ेंगे आपके रिप्रोडक्शन वाले चैप्टर में। ये चीज़ आपको पता होनी काफ़ी जो है वो इंपॉर्टेंट है। इसके बाद बात करें इन दिस चैप्टर में, मतलब इस चैप्टर के अंदर हम क्या क्या चीज़ों को लर्न करेंगे, तो सबसे पहला आपका यहाँ पे न्यूट्रिशन, जिसको हम लोग लर्न करेंगे, दूसरा आपका यहाँ पे रेस्पिरेशन, तीसरा आपका यहाँ पे ट्रांसपोर्टेशन, और चौथा आपका यहाँ पे एक्सक्रीशन, ठीक है। तो न्यूट्रिशन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली बात, न्यूट्रिशन क्या होता है? Nutrition process by which food is transferred from outside to inside the body is called nutrition. यहाँ पर वो प्रोसेस जिसके द्वारा हमारे अंदर फूड जाता है उसको हम लोग कहते हैं आपका न्यूट्रिशन। समझाता हूँ, यहाँ पर न्यूट्रिशन के अंदर सिर्फ और सिर्फ जैसे आपने फूड को खाया, बस इससे ज़्यादा आपको ध्यान नहीं देना। इसके बाद आपका आएगा रेस्पिरेशन, इसके बाद आएगा आपका एक्सक्रीशन, उसके बाद आएगा आपका जो भी है यहाँ पे, ठीक है, अलग अलग पार्ट है, ट्रांसपोर्टेशन। बट न्यूट्रिशन के अंदर आपने खाना खाया, आपके पेट के अंदर गया, बस वहाँ पर जाने के बाद क्या होगा उसके बाद का प्रोसेस हम ट्रांसपोर्टेशन के अंदर समझेंगे और एक्सक्रीशन वाले पार्ट के अंदर समझेंगे। ये चीज़ आपको पता होनी इंपॉर्टेंट है। तो न्यूट्रिशन का मतलब होता है process by which food is transferred from outside to inside the body. बाहर से हमारे पेट के अंदर खाना जाता है, उसको हम लोग कहते हैं यहाँ पे न्यूट्रिशन, ठीक है। अब इसका यहाँ पे थोड़ा सा मैं स्किप करता हूँ, एक सेकेंड आप रुकोगे बस, एक सेकेंड भाई।
दूसरा पार्ट है आपका यहाँ पे respiration. Process by which oxygen is transferred from outside to inside the body is called, ये तो आपका हाँ रेस्पिरेशन है, ठीक है। जहाँ एक सेकंड यार, वो प्रोसेस जिसके द्वारा ऑक्सीजन हमारे शरीर के अंदर जाता है उसको हम लोग कहते हैं रेस्पिरेशन। सिंपल सी बात, वो प्रोसेस जिसके द्वारा ऑक्सीजन हमारे शरीर के अंदर जाता है, यानी कि नाक के द्वारा, पूरा कंप्लीट पढ़ेंगे बट इतना समझ जाओ, जिस प्रोसेस के द्वारा हमारे नाक के अंदर जो है वो, वो जाता है ऑक्सीजन, उसको हम लोग कहते हैं यहाँ पे रेस्पिरेशन। तीसरी बात है आपकी ट्रांसपोर्टेशन की। Process by which energy food is reached from one part to another part of body is called transportation. मतलब कि वो प्रोसेस जिस प्रोसेस के द्वारा हमारे शरीर के अंदर एनर्जी एक पार्ट से दूसरे पार्ट के अंदर ट्रांसफ़र होती है उसको हम लोग कहते हैं ट्रांसपोर्टेशन। जैसे कि बात करें, आप आप बीमार पड़ते हो, आप डॉक्टर के पास जाते हो, आप उससे कहते हो भाई कुछ दे दे यार, भाई मस्त सी दवाई दे दे जिससे मैं पाँच मिनट के अंदर ठीक हो जाऊँ। उसने आपको एक गोली दे दी, वो गाली, वो गोली आप खाते हो, वो आपके पेट में चली जाती है। ये आपका पेट है, ठीक है, ये आपका मुंह है, ये आपकी पूरी बॉडी है। अब इसके अंदर आपकी दवाई चली गई तो वो तो गई सिर्फ पेट के अंदर ना, आपके सर, सर में भी दर्द हो रहा था, आपके जुकाम भी हो रहा था, आपका माथा भी चढ़ा हुआ था, तो वहाँ तक कैसे पहुँचेगा? तो ट्रांसपोर्टेशन का काम भी हमारे शरीर के अंदर होता है कि हमारे शरीर के अंदर फूड, एनर्जी और जो भी चीज़ें होती हैं, जैसे दवाई हो गई या फिर कोई भी चीज़ है, उसको शरीर के एक पार्ट से लेकर दूसरे पार्ट तक पहुँचाने का प्रोसेस, उसको हम लोग कहते हैं ट्रांसपोर्टेशन। इसके बाद आता है आपका यहाँ पे, एक सेकेंड, इसके बाद आता है आपका यहाँ पे एक्सक्रीशन, जो कि होता है process by which, which process by waste is remove from our body is called excretion. मतलब कि वो प्रोसेस जिसके द्वारा हमारे शरीर से वेस्ट जो है वो निकल जाता है उसको हम लोग कहते हैं एक्सक्रीशन। अब बात करते हैं डीप में न्यूट्रिशन की, कि न्यूट्रिशन एक्चुअल में होता क्या है, उसको डीप में समझेंगे क्योंकि हमने यहाँ पे सिर्फ मोटा मोटा भी समझा है। तो सबसे पहली बात, we need energy for every work, we get this energy for many energy resources called food. The process of consuming this food is called nutrition. English को मत, मत समझो, सिंपल से मेरी बात सुनो। हमें काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। हम इस एनर्जी को कहाँ से लेते हैं? खाने से। अगर हमारे पास खाना नहीं होगा तो वो एनर्जी हमें नहीं मिल पाएगी। इसके बाद जिस प्रोसेस के द्वारा फूड हमारे शरीर के अंदर जाता है उस प्रोसेस को हम लोग कहते हैं यहाँ पे न्यूट्रिशन। मतलब कि हमें काम करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है, वो एनर्जी हमें फूड से मिलती है, और फूड जब हमारे शरीर के अंदर जाता है जिस प्रोसेस के द्वारा, उसको हम लोग कहते हैं न्यूट्रिशन। जैसे कि बात करें, अगर मैंने आपको यहाँ पे चाउमीन दे दी, अब मैं आपसे कहूँ कि ये चाउमीन खानी है लेकिन कान से खाओ, कान, अपने कानों से, आप कहोगे भाई तू पागल हो गया, पक्का पागल हो गया। कान से खाओगे तो आपके पेट तक नहीं पहुँचेगा।
जब आप लोग मुंह से खाओगे तभी वो आपके पेट तक पहुंचेगा। पेट का मतलब ये नहीं है कि पेट में आपका खाना जाता है, पेट के अंदर आपकी ऐसी ऐसी प्रोसेस, ऐसी ऐसी चीज़ें, मटेरियल फिट करी गई हैं जो कि आपके खाने को पचाएंगे। ये बात आपको पता होनी चाहिए। तो कान से आप कितना भी खा लो वो जब तक आपका पेट तक नहीं पहुंचेगा, क्योंकि अगर हम बात करें, आप देखे होंगे जो हॉस्पिटल में एडमिट होते हैं कई लोग, वो लोगों को नली लगा दी जाती है नसों में, तो क्या उनके शरीर में सीधा खाना तो नहीं जा रहा मुंह की तरफ से? तो यहाँ पर मेनली बात क्या होती है मैं आपको समझाऊं कि किसी भी, किसी भी प्रोसेस के द्वारा आपके पेट तक खाना पहुंचाना है। पेट तक यानी कि वो चीज़ों तक जो कि आपके फूड को ब्रेक डाउन करती हैं, तोड़ती हैं, प्रोसेस करती हैं और एक्सक्रीट करके बाहर निकालती हैं जो भी वेस्ट होता है, वहाँ तक पहुँचाना है। तो वो आपका चाहे ग्लूकोज से हो गया, वो चाहे आपका माउथ से हो गया, आप चाहे कान से अपना ना कोई ऐसी नली फिट करा लो जो कि पेट तक जाए, तो आपका कान से भी खाना जो है वो चालू हो सकता है, बट ऐसा होगा नहीं, ये बात का ध्यान दो। दूसरी बात, some organism use simple food from inorganic sources in the form of carbon dioxide and water, these are called autotrophs, example green plant. कुछ ऑर्गेनिज्म सिंपल फूड मतलब इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस से लेते हैं। इनऑर्गेनिक का मतलब होता है कि आपके जैसे ऑर्गेनिक होता है, मैं आपको समझा दूं, हम लोग सब्जी खाते हैं, फल खाते हैं, वो ऑर्गेनिक सब्सटेंस होता है। इनऑर्गेनिक सोर्स होता है जो एक तरीके से आप समझ जाओ यार सिंपल फॉर्म के अंदर कि कुछ ऑर्गेनिज्म यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर, इन सब चीज़ों से जो कि हम लोग इससे खाना नहीं बना सकते, वो इन चीज़ों से खाना बनाते हैं, और ये होता है इनऑर्गेनिक सोर्स। एग्जाम्पल आपको पता है ग्रीन प्लांट, और इनको कहते हैं हम लोग ऑटोट्रॉफ, मतलब कि ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन आप मान सकते हो, इसके बारे में पढ़ेंगे अभी, बट इतना समझ जाओ, क्योंकि अगर मैं आपको कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर दे दूं और कहूँ कि जाओ खाना बनाओ, आप नहीं बना सकते भाई, कहोगे मैं कार्ब मैं कार्बन से कैसे बनाऊंगा खाना, ये बता मेरे को, तू मेरे को रेसिपी बता दे मैं बना दूंगा, बट नहीं बना सकते, सिंपल सी बात है, सीधी बात है। इसके आगे other organism consume complex substances, these are break down by enzymes into simpler form, these are called heterotrophs. मतलब कि कुछ ऑर्गेनिज्म यहाँ पे कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस को कहते हैं। कॉम्प्लेक्स सब्सटेंसेस का मतलब है जो, जो हमें प्लांट की तरफ से मिल जाता है, सिंपल सी बात, these are broke down by enzymes, ठीक है, और यह हमारे पेट में जाने के बाद कुछ हमारे अंदर एंजाइम्स होते हैं, उसको तोड़ के वो सिंपलर फॉर्म में जो है वो कन्वर्ट कर देते हैं। कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस का मतलब होता है जैसे आपका गेहूँ, चावल, ये सब आपका कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है। अगर मैं आपके शरीर के अंदर ये सारे पुर्जे हटा दूँ जो जो पुर्जे आपके अंदर पचाते हैं, तो आपके शरीर में ना बहुत बहुत मतलब ये पड़े के पड़े रह जाएंगे। ये कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस होते हैं, इनको तोड़ना पड़ता है, इनके अंदर प्रोटीन होता है, किसी के अंदर आपका कार्ब्स होता है, किसी के अंदर फैट होता है, ये सब उसको अलग अलग छांट करके ना करना पड़ता है। और अगर ये सारे पुर्जे आपके पेट से निकल जाए ना तो ये सारे के सारे पड़े रहेंगे ऐसे के ऐसे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको जानना कि उन बंदों को हम लोग यहाँ पे हेटेरोट्रॉफ्स कहते हैं। एग्जाम्पल होता है इसका एनिमल, फंगाई, फंजाई जो है, फंगी जो भी आपका हो, ठीक है। इसके बाद ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन से स्टार्ट करेंगे। Carbon and energy requirement of the autotrophic organism, carbon and energy requirement of the autotrophic organism Are fulfilled by photosynthesis. Carbon dioxide and water are converted into glucose in the presence of sunlight and chlorophyll. आप कहोगे कि भाई ये क्या था? ये है आपका फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस जो कि आपको समझाया जा रहा है। प्लांट अपना खाना बनाते हैं फोटोसिंथेसिस नाम की एक क्रिया के द्वारा। फोटोसिंथेसिस क्या होता है मैं आपको बता दूं, जब आपका कार्बन डाइऑक्साइड यानी कि सी ओ टू के साथ हम मिला देंगे आपका ये वाटर को in the presence of sunlight. अभी समझ में नहीं आ रहा ना, मैं आपको समझाता हूँ। फोटोसिंथेसिस की ये आपकी इक्वेशन भी है और एक तरीके से मान सकते हो ये आपकी एक बल्टी है। इस बल्टी के अंदर मैंने यहाँ पे दाल डाली, चावल डाली और मुझे एक बंदे ने कहा भाई नीम-, नींबू निचोड़ के खाऊंगा मैं, नींबू निचोड़ के खाऊंगा। तो मैंने कहा चल नींबू भी निचोड़ दिया। ये तीन चीज़ें निचोड़ी और मिला करके तुम्हें दे दिया, तुमने खा लिया, तुम खुश हो गए एकदम। वैसे यहाँ पर दाल मान सकते हो सी ओ टू को, चावल मान सकते हो एच टू ओ को और सनलाइट मान सकते हो कि यार यहाँ पे नींबू निचोड़ दिया इसने, तगड़ा सा मज़ा आ गया एकदम चटपटा टाइप का। तो ये तीनों जब आपके मिक्स होते हैं तो वो आपका ग्लूकोज बना देते हैं, यानी कि C six H twelve O six plus O two plus H two O. तो ये होता है आपका फोटोसिंथेसिस बनने के बाद जो आपका प्लांट खाता है फोटोसिंथेसिस के द्वारा। फोटोसिंथेसिस की ये इक्वेशन होती है, मैंने आपको सिंपलर वे के अंदर समझाने की कोशिश करी। इसके बाद फोटोसिंथेसिस की क्रिया क्या होती है, इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं तो ये समझते हैं। Absorption of light energy by chlorophyll, यानी कि फोटोसिंथेसिस के अंदर लाइट एनर्जी को कंज्यूम किया जाता है, आप ये मान सकते हो एब्जॉर्ब किया जाता है। और जैसे अगर मैं आपको कह दूं कि एक काम करना ना, तुम मेरे को ना, मैंने आपसे कहा कि मुझे ना एक काम करो सनलाइट लेके दे दो तीन चार किलो, आप कहोगे भाई तू पागल हो गया है, मैं सनलाइट को कैसे लेकर के आऊँगा, क्योंकि आपके पास क्लोरोफिल नहीं है। अगर आपके पास क्लोरोफिल होता तो आप मुझे ला करके दे देते कि भाई ले तू सनलाइट, मुझे खाना बना करके दे, लेकिन आपके पास नहीं है। प्लांट के पास एक क्लोरोफिल नाम की एक बल्टी होती है जिस बल्टी के अंदर वो सनलाइट को भर सकता है, ये आप मान सकते हो, ठीक है। इतना ये एग्जाम्पल लेकर के बता रहा हूँ। तो लाइट एनर्जी को यानी कि सनलाइट को आपका कंज्यूम करता है हमारा क्लोरोफिल प्लांट के अंदर। Conversion of light energy into chemical energy and splitting, splitting of H two O and into H and O two, मतलब कि लाइट एनर्जी आपकी केमिकल एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है, आप लोगों ने देखा, जो कि आपका एच टू और into H two, H and O two इसमें कन्वर्ट आपका जो है वो कर देती है। आप अलग से देख रहे होगे, ओ आपका अलग हो गया, एच आपका अलग हो गया, इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। और ये आपका फॉर्मेशन करता है आपका ग्लूकोज। अब बात करते हैं आपके स्टोमेटा की। स्टोमेटा क्या होता है? Stomata is the place on the surface of a plant part. Their function is to exchange the gases and water. Each stomata has two guard cell which maintain opening and closing of stomata. यहाँ पर आपका स्टोमेटा क्या काम करता है मैं आपको समझाता हूँ।
स्टोमेटा आपका क्या काम करता है कि गैसेस को अंदर बाहर करता है। उसका काम है कि जैसे हम लोग नाक के द्वारा सांस लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, तो स्टोमेटा का भी यही काम है कि वो प्लांट के अंदर गैसेस को लेकर के आता है, उसको छोड़ता है। स्टोमेटा के पास दो गार्ड सेल होते हैं जो कि मेंटेन करते हैं उसके ओपनिंग और क्लोजिंग वाले पार्ट को, क्योंकि स्टोमेटा जैसे हम लोग यहाँ पे सांस लेते हैं, मैं आपकी नाक बंद कर दूँ, मुंह बंद कर दूँ, आपको कौन भाई सांस ले, आप कहोगे यार देखा ये यही गड़बड़ कर रहा है ना मेरे साथ, मैं सांस कैसे ले पाऊंगा। सही बात है, वैसे ही स्टोमेटा के अंदर भी दिक्कत है कि अब ओपन होता है, क्लोज होता है, इसी तरीके से वो भी जो है अपना सांस लेता है, एक तरीके से मान सकते हो। यहाँ पर आप लोग देख रहे हो ये आपका स्टोमेटा ओपन है। हाँ, डायग्राम गलत है, गंदा है, बहुत अजीब सा है, बट इग्नोर करो क्योंकि मेन फोकस है हमारा कि चैप्टर को समझना है। स्टोमेटा क्लोज है, इसके अंदर बताए तो ये जो आपका पॉइंट है ये होता है आपका न्यूक्लियस, ये आपका जो एक लाइनिंग दिख रही है ये सारी लाइनिंग, ये होता है आपका क्लोरोफिल, ये होता है आपका वैक्यूले, ये होता है आपका गार्ड सेल जो उसके यहाँ दिख रहा है, और पूरा स्टोमेटा आपका बन चुका है, ठीक है। अब बात करते हैं आपके, क्योंकि अब आपका प्लांट खत्म हो गया ऑटोट्रॉफिक, तो हम हेटरोट्रॉफिक की बात करेंगे। हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होता है organism do not make their own food in heterotrophic nutrition, they are dependent on their resources, मतलब कि अदर, यानी कि हेटरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन वो न्यूट्रिशन होते हैं, वो बंदे होते हैं, वो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो कि दूसरे पे डिपेंड होते हैं, जैसे मैं और आप लोग, खास करके मैं, क्योंकि अगर मुझे मेरी मम्मी खाना बना करके नहीं दे तो मैं नहीं कर सकता भाई, मैं नहीं बना सकता। दूसरी बात, मम्मी नहीं, मतलब <laughs> यहाँ पे मम्मी की बात नहीं करी जा रही, यहाँ पे बात करी जा रही है कि आपको प्लांट अगर ना दे खाना तो आप नहीं खा सकते। आप कुछ ऐसी चीज़ नहीं कि मैं आपको कार्बन डाइऑक्साइड दे दूँ या फिर कह दूँ कि जाओ सनलाइट खा लेना और आ जाना, आप नहीं कर सकते। बट उन्हीं को हम लोग हेटरोट्रॉफिक कहते हैं। जैसे कि एग्जांपल एक और ले लेता हूँ, मान लो आप जॉब करते थे, जॉब करने के टाइम पे गांव से लेकर, आप गांव से अकेले जॉब करने आए थे, तो उस टाइम पे आप खाना तो खुद बनाओगे नहीं, आप या तो किसी ढाबे पे जा कर के या फिर किसी होटल में कह दोगे कि मेरा सुबह का टिफ़िन बना के दे दियो और शाम का टिफ़िन दे दियो, मैं जब आऊँगा, तो वो बंदा आपको टिफ़िन देता है। एक दिन उसका महाराज यानी कि हलवाई जो है उसके अंदर का, वो बीमार पड़ गया। उस कंडीशन में आप कहोगे यार तू बीमार पड़ गया, तू हर बार बीमार पड़ जाता, मेरे को लेना ही नहीं तेरे से खाना। तो वही चीज़ है ना कि आप उस पर डिपेंड थे। वैसे हम लोग डिपेंडेंट हैं प्लांट या फिर अदर सोर्सेज पे, जैसे चिकन हो गया या फिर अदर मतलब एनिमल्स पे भी हम लोग डिपेंड होते हैं। इस टाइप से यहाँ पे एग्जांपल है। They are types of heterotrophic nutrition. Heterotrophic nutrition के भी आपके कुछ टाइप्स होते हैं। कैसे टाइप्स से मैं आपको समझा देता हूँ। पहला आपका सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन। अगली बारी जो आपको यहाँ पे साइड में धुंधला दिख रहा है ना, इसको मैं सही करने की कोशिश करूँगा क्योंकि ये धुंधला नहीं है, ये इसके अंदर अजीब सा दिख ही रहा है, ठीक है। इसको मैं कोशिश करूँगा, पक्का कोशिश करूँगा। तो सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन क्या होता है आपका, एक सेकंड मैं इसको देख लूँ।
सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन होता है आपका organism obtain its food from dead and decaying organism, example fungi, fungi जो भी आप मानते हो। सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन वो ऑर्गेनिज्म वो लोग होते हैं जो कि मरे हुए लोगों के ऊपर डिपेंड होते हैं, मरी हुई चीज़ों पे डिपेंड करते हैं, जैसे कि आपका फंगी। कोई और इंसान, कोई और ऑर्गेनिज्म मरी हुई चीज़ों पे डिपेंड नहीं होता। दूसरे होता है आपका यहाँ पे हेटरोट्रॉफिक का parasitic nutrition. Parasitic nutrition organism obtain its food from living organism, example round worm, यानी कि वो ऑर्गेनिज्म जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर डिपेंड होते हैं, जैसे कि राउंड वॉर्म यानी कि केचुआ। इसके बारे में समझेंगे कि प्लांट के अंदर ये किस तरीके से होता है, मतलब ज़मीन में होता है, आपको समझाऊंगा, ठीक है। इसके बाद बात करें होलोजोइक न्यूट्रिशन, तो ये न्यूट्रिशन आपका होता है organism obtain its food, digest it and remove the waste, example human and animals. यानी कि होलोजोइक न्यूट्रिशन हम लोग होते हैं जो कि हम अपना फूड ऑब्टेन करते हैं, फिर उसको डाइजेस्ट करते हैं, फिर उसको रिमूव भी करने का काम हमारे शरीर के अंदर होता है। तो ये जो प्रोसेस पूरा का पूरा है ना, ये हमारे हमारे अंदर ही हो सकता है, जो कि है हमारा होलोजोइक न्यूट्रिशन। इसके बाद आपके सामने एक डायग्राम आया है जिसको देख करके काफ़ी बंदे जो है वो परेशान हो रहे होंगे, बट परेशान मत हो, सिंपल सा डायग्राम है, मैं समझाता हूँ। न्यूट्रिशन इन ह्यूमन बीइंग, सबसे पहली बात यहाँ पर ये चीज़ आप देख रहे हो ना, ये पूरा का पूरा टेबल, मैं आपको एक टेबल समझा रहा हूँ, आप सारे टेबल में इसको कंसीडर करते हुए चलना। सबसे पहली बात, नेम ऑफ द ग्लैंड सबके अंदर सेम रहेगा, सिक्रेशन टाइप जो लिखा हुआ है अभी इतना ही समझो, सिक्रेशन सेम रहेगा, एंजाइम सेम रहेगा, इफेक्ट सेम रहेगा। अब मैं आपको एक समझाता हूँ। सबसे पहली बात, ये आप थे, मैंने आपको मस्त सी भाई चाउमीन बना करके दी। अब आप क्या करोगे, यार तूने चाउमीन दिया, बहुत बढ़िया बंदा यार तू। अब वो चाउमीन आप कैसे खाओगे, सबसे पहले मुंह में जाएगी आपकी चाउमीन। तो जब आपके मुंह में जाएगी तो वहां पर सबसे पहला प्रोसेस होता है आपका, पहला खाने को मुंह में डालो, ठीक है। तो पहला प्रोसेस क्या होता है, सैलिवरी ग्लैंड, एक ग्लैंड होता है जो कि आपके मुंह के अंदर मौजूद होता है, जो कि सिक्रीट करेगा यानी कि निकालेगा सलाइवा। क्योंकि आपके मुंह में जब खाना आता है तो ऐसा नहीं है कि यार आपके मुंह में थूक नहीं रहेगा या फिर पानी नहीं रहेगा। जो आपका थूक है वो एक एंजाइम निकालता है, एक एक चीज़ निकालता है, सिक्रीट करता है, वो होता है सलाइवा। सलाइवा निकालने के लिए एक एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है, कीड़ा मान सकते हो उसकी ज़रूरत पड़ती है, जिसका नाम होता है सलिवरी एमिलेस। एक कीड़ा ही मान लो आप तो, ठीक है, वो अच्छा कीड़ा होता है वो कि आपके मुंह के अंदर एक सलाइवा नाम का जो है वो सिक्रीट करता है अच्छी चीज़ को। इफेक्ट क्या आता है इसका, स्टार्च को ये शुगर के अंदर कन्वर्ट करता है। सबसे पहला आपका जो सबसे पहला काम करता है आपकी जीभ के अंदर, आपके मुंह के अंदर जब आपका खाना जाता है कि आपके अंदर एक सलिवरी ग्लैंड होता है जो कि सलाइवा सिक्रीट करता है, और एक कीड़ा होता है जो कि ये सिक्रीट करता है, और उसके बाद आपके फूड को स्टार्च से शुगर के अंदर कन्वर्ट किया जाता है। ये चीज़ का ध्यान दो। शुगर का मतलब हमारा हर बार चीनी नहीं होता, कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स होती है जो कि आप अभी इतना ही समझो, ज़्यादा नहीं डीप में जाएंगे, ठीक है। इसके बाद बात करें दूसरा आपका यहाँ पे दिया गया है name of the gland, gastric gland. Secrete क्या कर, अब, अब देखो खाना अब आपके पेट में चला गया है, यहाँ पे लिखा है ना, अब खाना आपके पेट में चला गया, पहले यहाँ पे मुंह में था, इसके बाद आपका यहाँ पे खाना जो है वो पेट के अंदर चला गया, यानी कि यहाँ पे आपके चला गया है।
ये चीज़ का ध्यान दो। तो सबसे पहले पेट में जाने के बाद आपका एक ग्लैंड होगा जिसका नाम होगा गैस्ट्रिक ग्लैंड, जो कि आपका गैस्ट्रिक जूस निकालेगा, सिक्रीट करेगा गैस्ट्रिक जूस। और इसके, इसको निकालने के लिए जिस कीड़े की जरूरत पड़ती है, मैं कीड़े का ही नाम लूंगा, पेप्सिन। पेप्सिन एक कीड़ा होता है जो कि आपके गैस्ट्रिक जूस को निकालेगा, जो कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है। पेप्सिन क्या करेगा, आपके पेट के अंदर खाने को तोड़ेगा, ब्रेक डाउन करेगा। म्यूकस क्या करेगा, उस वॉल को प्रोटेक्ट करेगा, क्योंकि अगर हम बात करें हाइड्रोक्लोरिक एसिड की तो बहुत एसिडिक होता है। अगर आपके पेट के अंदर ये म्यूकस नहीं होगा ना तो वो आपका पेट पूरा जल जाएगा एक दिन के अंदर। ये म्यूकस आपके वॉल को प्रोटेक्ट करता है, जिसकी वजह से एसिडिक फॉर्म आपके पूरे शरीर के अंदर या फिर इस पेट को पूरी तरीके से या फिर अदर ग्लैंड को ये ख़राब नहीं कर पाती। ये चीज़ का आप ध्यान दो। तो यहाँ पर गैस्ट्रिक जूस निकला जो कि हाइड्रोक्लोरिक एसिड के बराबर होता है। इफेक्ट क्या आता है इसका, एसिडिक मीडियम रहेगा और ब्रेक डाउन होता है आपका यहाँ पे प्रोटीन का। सबसे पहले आपका ब्रेक डाउन का यहाँ पे प्रोटीन का आपके ब्रेकडाउन होता है, ये चीज़ का आपको ध्यान देना है। तो पहले गया मुंह में जहाँ पे सलाइवा निकला, दूसरा गया आपके पेट के अंदर। पेट में जाने के बाद सबसे पहला काम होता है गै-, गैस्ट्रिक जूस निकलता है, जो कि आपके प्रोटीन को जो है वो ब्रेकडाउन करना जो है वो स्टार्ट कर देता है। इसके बाद यहाँ पे बात करें, अब इसके बाद फूड आपका स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद आपका फूड स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, जहाँ पे जाने के बाद वो कार्ब्स के अंदर, इसमें आपका कार्ब्स, प्रोटीन और फैट फुली तरीके से डाइजेस्ट हो जाते हैं। मतलब एक चीज़ मैंने पूरी हिंदी के अंदर टर्म लिखी थी, इस चीज़ को आप समझ जाओ कि इसके बाद जैसे दो चीज़ें हो गई ना गैस्ट्रिक जूस तक, उसके बाद आपका फूड जो है वो स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, जहाँ पे जाने के बाद कार्ब्स, प्रोटीन और फैट अच्छे से डाइजेस्ट हो जाते हैं। बट, बट उसके बाद जो आपका अल-, दूसरा ग्लैंड है, तीसरा ग्लैंड सॉरी, वो होता है आपका लीवर। अब लीवर का भी कुछ काम होता है। लीवर क्या निकालता है आपका, एक बाइल जूस निकालता है, एक जूस निकालता है। इसके अंदर कोई एंजाइम्स नहीं है, ये डायरेक्ट निकालता है, कोई कीड़े मकोड़े किसी की जरूरत नहीं है, तो ये डायरेक्ट निकालता है बाइल जूस को। बाइल जूस आपका क्या इफेक्ट करता है, एमल्सीफाई करता है आपके फैट को। तो लीवर के अंदर क्या होता है, बाइल जूस निकलता है जो कि आपके फैट को एमल्सीफाई करेगा। इसके बाद बात करें तो आपकी एक नई टेबल आती है, वो टेबल होती है आपके पेनक्रियास की। अब पेनक्रियास का क्या काम होता है, name of a gland pancreas, secrete क्या करता है, पेनक्रियाटिक जूस। एंजाइम्स यानी कि कीड़े कौन से होते हैं, टिप्सिन नाम का कीड़ा होता है जो कि प्रोटीन को डाइजेस्ट करता है, पहला कीड़ा। दूसरा होता है लाइपेस नाम का कीड़ा जो कि आपके फैट को एमल्सीफाई करता है फैटी एसिड के अंदर, यानी कि आपका जो एमल्सीफाई फैट था उसको फैटी एसिड के अंदर कन्वर्ट करने का काम करता है आपका पेनक्रियाटिक जूस और आपका लाइपेस नाम का कीड़ा। ये चीज़ का आप ध्यान दो। ऊपर आपका एमल्सीफाई हो गया था फैट, ठीक है, फैट का जो है एमल्सीफाई कर दिया था। उसके बाद आपका जब पेनक्रियास के अंदर पहुंचा तो एमल्सीफाई फैट मेरे को नहीं चाहिए, मुझे एमल्सीफाई फैट को कन्वर्ट करना पड़ेगा फैटी एसिड के अंदर। तो पेनक्रियास ने आपका इतना काम कर दिया। इसके बाद बात करें इफेक्ट क्या आता है, तो स्टार्च एंड प्रोटीन आपके जो है इसके अंदर वही टूटते हैं और एमल्सीफाई होता है आपका फैट कन्वर्ट फैटी एसिड के अंदर। ये चीज़ का आपको जो है वो ध्यान देना है। इसके बाद बात करें दिख रहा है आपको? हाँ। स्मॉल इंटेस्टाइन में प्रोटीन को एमिनो एसिड में कन्वर्ट किया जाता है। सबसे पहली बात, स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर आपका जो प्रोटीन होता है, ये मैं कुछ टर्म्स इंपॉर्टेंट है उनको लिख रहा हूँ, ये आपका वैसे लिखा नहीं मिलेगा आपको कहीं किताबों के अंदर, ये इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में आपका प्रोटीन जो है वो एमिनो एसिड के अंदर कन्वर्ट हो जाता है, ये पहला पॉइंट था। दूसरा पॉइंट, फैट को फैटी एसिड के अंदर जो है वो कन्वर्ट कर दिया जाता है। कार्बोहाइड्रेट को आपको जो है आपका वो ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है। ये आपके तीन इंपॉर्टेंट टर्म थी इसके अंदर। इसके बाद बात करें, finger like structure are called villi, they are present in small intestine, this increase surface area for maximum absorption of food. जैसे आप लोग मान लो शादी में गए, पहले आप इतने पतले से थे शादी में जाने से पहले, जब आप शादी में गए वहाँ देखा भाई गोलगप्पे चाउमीन बहुत बड़ी बड़ी चीज़ें मिल रही थी, तो आपने सोचा कि आज तो भर के खाऊंगा भाई, भर के खाऊंगा, और आप खाए इतना सारा, आपका पेट फूल गया इतना, अब आपसे चला नहीं जा रहा, बट उसके उस आप अपनी दर्द समझ रहे हो ना, यहाँ पे आपसे ज़्यादा दर्द होता है इस स्मॉल इंटेस्टाइन को। अब स्मॉल इंटेस्टाइन के यहाँ पे टेंशन बढ़ जाती है, तो वो क्या करता है ना, आपके शरीर के अंदर भगवान ने विलाई नाम का एक चिंगी मिंगी टाइप का चीज़ है, मैं आप साइंस की बुक में जा करके देखोगे ना तो आपको मिलेगा। तो वो विलाई नाम की एक चीज़ होती है जो कि आपके पेट के स्मॉल इंटेस्टाइन के सरफेस को बड़ा करती है कि यार ज़्यादा से ज़्यादा खाना इसका ऑब्जर्व हो सके। उसको टेंशन आ जाती है कि इसने इतना खाना खा लिया, मुझे टेंशन आ गई कि मुझे एब्जॉर्व करना है, तो वो एब्जॉर्व करने के लिए कहती है कि भाई विली एक काम कर, इसका सरफेस एरिया बढ़ा। तो इतने से गए थे, इतने हो गए, तो यहाँ पे विलाई ने कहा कि एक काम कर, इसका पेट बढ़ा थोड़ी देर के लिए, पहले हम इसको एब्जॉर्व करेंगे, जब एब्जॉर्व हो जाएगा तो फिर इसका पेट पतला करके इसको पकड़ा देंगे। दूसरी बात, अब बचे हुए अनएब्जॉर्ब फूड को, मान लो जो स्मॉल इंटेस्टाइन था, विलाई ने अपना काम कर दिया, स्मॉल इंटेस्टाइन ने अपना काम कर दिया, और आपका जितना एब्जॉर्ब हो सकता था, जितना पच सकता था खाना, उतना पचा दिया। बट अगर नहीं पचता कोई खाना, तो अब आपका खाना जो अनएब्जॉर्ब्ड है, मतलब जो पचा नहीं है खाना, वो आपके लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर जाएगा। लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर जाने के बाद आपका फिर से थोड़ा सा और एब्जॉर्प्शन होती है। वो कहता है कि यार मैं थोड़ा और इसमें से निकालूंगा, जितना प्रोटीन निकलेगा, जितना फैट निकलेगा, जितने कार्ब्स निकलेंगे निकालूंगा। तो लार्ज इंटेस्टाइन क्या करता है, अपनी क्षमता से ज़्यादा उसमें से एब्जॉर्ब कर लेता है। बट इसके बाद जब उसका क्षमता ख़त्म हो जाती है तो वेस्ट के द्वारा आपके शरीर से जो है वो खाना निकल जाता है एनस के द्वारा, यानी कि आपको पता हो कहाँ से निकलता है खाना। तो ये था आपका पूरा का पूरा न्यूट्रिशन वाला पार्ट। अब स्टार्ट करेंगे आपके रेस्पिरेशन वाले पार्ट को। तो रेस्पिरेशन के अंदर आपको मैं एक चीज़ समझा दूँ, यहाँ पे रेस्पिरेशन में एक यहाँ पे पूरा यहाँ पे धुंधला पता नहीं क्यों आ रहा है, मैं इसको अगली बार पक्का ठीक करने की कोशिश करूँगा। For the formation of energy the six carbon molecule glucose has to be break down to three carbon molecule pyruvate. अब आप में से काफ़ी बच्चे कहेंगे ये क्या लिख दिया, मेरी बातों को सिर्फ सुनो, सिर्फ सुनना। यहाँ पे हम देखो, एनर्जी की फॉर्मेशन के लिए, यानी कि एनर्जी को बनाने के लिए, यहाँ पे ध्यान से देना, एनर्जी की फॉर्म करने के लिए, एनर्जी को फॉर्मेशन करने के लिए सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल यानी कि ग्लूकोज को ब्रेक डाउन किया जाता है, यानी तोड़ा जाता है थ्री थ्री कार्बन मॉलिक्यूल के अंदर, जो कि होता है आपका पायरुवेट। अब आप में से काफ़ी बच्चे कहेंगे नहीं समझ में आया, बस मैं आपको समझ, मेरे को भी नहीं समझ में आया, इतना समझ जाओ, मेरे को भी नहीं आया, आपको भी नहीं आया, बस इतना समझो कि एनर्जी के फॉर्मेशन के लिए कुछ लिखा हुआ है कि हमें एनर्जी की फॉर्मेशन के लिए सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल नाम की एक चीज़ थी ग्लूकोज, उसको हम तोड़ देते हैं थ्री कार्बन मॉलिक्यूल में पायरुवेट में। अभी मत समझो, बस इतना समझो जो मैंने बताया। इसके बाद पायरुवेट की फॉर्मेशन के लिए चाहिए आपका ऑक्सीजन, पायरुवेट की फॉर्मेशन के लिए चाहिए आपका ऑक्सीजन। ये आपका एक पायरुवेट था, पता नहीं क्या है, लेकिन है आपका पायरुवेट नाम की चीज, जिसकी फॉर्मेशन के लिए हमें चाहिए होता है ऑक्सीजन। बस इतना समझ जाओ, अभी आगे बढ़ेंगे ना तब आपको समझाऊंगा, ठीक है। हम्म, for this task we need gases such as oxygen. हमें इस टास्क को करने के लिए, किस टास्क को, अभी अब वो वाला पार्ट खत्म हो चुका है, अब नए पार्ट पे अंदर आ चुका है, इतना समझ जाओ, क्योंकि अगर उस पार्ट से कनेक्ट करूंगा तो नहीं समझ में आएगा। हमें इस टास्क को करने के लिए, यानी कि सांस लेने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है ऑक्सीजन की, है ना। उसके बाद for this task we need gas such as oxygen, एक बार मैंने डबल डबल लिख दिया। The process for inhaling and exhaling these gases is known as respiration. और जब हम सांस लेते हैं और हम सांस छोड़ते हैं, उस टाइम पे जो ये प्रोसेस हुआ इसको हम लोग कहते हैं आपका रेस्पिरेशन। ये चीज़ का आपको जो है वो अच्छे से ध्यान देना है। कुछ लोग इसे ऑक्सीजन की एब्सेंस में करते हैं, कुछ लोग इसे ऑक्सीजन की प्रेजेंस में करते हैं। आप कहोगे कि ये वो पायरुवेट वाला हटा दो, भूल जाओ, नई चीज़ समझा रहा हूँ, ये समझो। तो कुछ लोग इसे ऑक्सीजन की एब्सेंस में करते हैं। एब्सेंस का मतलब क्या होता है भैया? एब्सेंस का मतलब होता है जैसे आप स्कूल के अंदर जाते हो, आपके टीचर ने कहा मोनू प्रेजेंट सर, सोहन सर वो आज नहीं आया, एब्सेंट है आज, तो वही चीज़ है, एब्सेंट है वो, मतलब उसको ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है बिना ऑक्सीजन के। तो कुछ लोग इसे ऑक्सीजन के बिना करते हैं, कुछ लोग इसे ऑक्सीजन के साथ करते हैं। हमें तो यार ऑक्सीजन की जरूरत पड़ती है तो हम तो प्रेजेंट में आ जाएंगे, सीधी सी बात है। मैं आपको कहूँ कि मैं आपको ऑक्सीजन नहीं दूंगा आज से, आपको जिंदा रहना, आप कहोगे भाई भाई एक काम कर, मेरे से पैसा ले ले लेकिन मेरे को ऑक्सीजन देते रहिए प्लीज़। इस तरीके से देखो यार मैं मजाक नहीं कर रहा, मतलब थोड़ा सा वैसे कर रहा था। इसके बाद process of performing this task in the presence of oxygen is called aerobic respiration. जब हम लोग इस प्रोसेस को ऑक्सीजन की प्रेजेंस में करते हैं, यानी कि प्रेजेंट फॉर्म में करते हैं, जैसे कि हमें चाहिए होती है, तो हम लोग क्या है एरोबिक रेस्पिरेशन करते हैं। ये बात आपको पता होनी चाहिए। जो बंदा ऑक्सीजन की एब्सेंस में करता है, यानी कि बिना ऑक्सीजन के करता है, उसको हम लोग कहते हैं एनारोबिक रेस्पिरेशन। नहीं समझ में आया, मैं समझाता हूँ अभी आपको आगे। ये आप डायग्राम देख रहे हो, ये डायग्राम सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, बच्चों को इसी में दिक्कत आती है। मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ जो अभी हमने स्टार्टिंग में देखी थी। हमने क्या देखा था, ग्लूकोज जो कि एक सिक्स सॉरी यहाँ पे सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल है, वो यहाँ पे एक सेकेंड, ग्लूकोज जो कि आपका एक सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल है, वो आपका कन्वर्ट होता है थ्री कार्बन मॉलिक्यूल में साइटोप्लाज्म के द्वारा। ये चीज़ का आपको अच्छे से जो है वो ध्यान देना है। ग्लूकोज आपका कन्वर्ट हो जाता है सिक्स car three carbon molecule में साइटोप्लाज्म के द्वारा। ये बात आप ध्यान दो, बस इतने समझ जाओ यार, और कुछ मत समझो। तो सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल आपका थ्री कार्बन मॉलिक्यूल के अंदर टूट गया, ये टूटता ही टूटता है, ये बात का ध्यान दो। अब जब आपका पायरुवेट यहाँ पे कन्वर्ट फॉर्म हो चुका है, जैसे हमने बताया था ना आपको कि हमें एनर्जी की फॉर्मेशन के लिए ग्लूकोज को तोड़ना ही पड़ेगा थ्री कार्बन मॉलिक्यूल में, साइटोप्लाज्म मदद करता है, मतलब साइटोप्लाज्म के द्वारा ये समझ जाओ आप लोग। तो सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल से वो थ्री कार्बन मॉलिक्यूल के अंदर जो है वो पायरुवेट आपका जो है वो हो गया। अब इसके बाद जब आपका पायरुवेट बन चुका है, अब ग्लूकोज का काम नहीं है, हमने उसका सिक्स कार्बन को तोड़ ताड़ दिया। अब पायरुवेट की बात करें तो सबसे पहले देखेंगे पायरुवेट के साथ जब हम लोग एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में करेंगे, यानी कि बिना ऑक्सीजन के करेंगे, उस टाइम पे क्या होगा। तो पायरुवेट को जब हम लोग बिना ऑक्सीजन के साथ मिलाएंगे, या फिर हाँ यही मान सकते हो मिलाएंगे, तो आपका कन्वर्ट होगा ethanol plus C O two plus energy, जो कि टू कार्बन मॉलिक्यूल हो जाएगा एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन में। ये आप मान सकते हो अभी के लिए, मतलब ये है ही, लेकिन हम मान सकते हैं कि पायरुवेट को जब हम लोग बिना एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन के बिना करते हैं। दूसरी बात, जो बंदे प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में करते हैं, जैसे हम लोग, हम लोग ऑक्सीजन को लेते हैं ना, तो हम लोग यहाँ पे जब प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में करते हैं तो हमारा क्या कन्वर्ट होता है, कार्बन डाइऑक्साइड हमारे अंदर से मतलब कन्वर्ट होती है, वाटर होता है और एनर्जी होती है। एनर्जी हमें मिलती है रेस्पिरेशन के भी द्वारा, आप समझते होगे। और लैक ऑफ ऑक्सीजन, यानी कि जब ऑक्सीजन होता है बट कम मात्रा के अंदर होता है, तो यहाँ पे लैक्टिक एसिड प्लस एनर्जी जो है वो फॉर्म होती है, थ्री कार्बन मॉलिक्यूल इसके अंदर होता है। जैसे कि आप लोग बहुत तगड़ी एक्सरसाइज कर लिए, बहुत तगड़ी एक्सरसाइज, आप दौड़ करके आए बहुत किलोमीटर, तो यार तो इस तरीके से आप हाँफ क्यों रहे हो, मैं आपको हाँफने को कहा नहीं है, आप हाँफ क्यों रहे हो। आप कहोगे कि यार मैं पागल है इतना दौड़ करके आऊँ, तो हाँफ क्यों रहे हो? हाँफते इसलिए हो क्योंकि उस समय आपके अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, है ना। तो एनारोबिक रेस्पिरेशन के अंदर वो आता है। तो इंसान जो है ना वो प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन में भी करता है। जैसे अभी मैं नॉर्मल हूँ, मेरे को सांस हाँफने की जरूरत ही नहीं है। हाँफने की जरूरत हमें इसलिए क्यों पड़ती है क्योंकि हम लोग जब दौड़ लगाते हैं ना तो बहुत देर तक हम ऑक्सीजन को लेते ही नहीं है, और जब हम रुकते हैं उस टाइम पे एनर्जी ज़्यादा प्रोड्यूस, हमें एनर्जी ज़्यादा लगती है और ऑक्सीजन हम लोग थोड़ी थोड़ी ले रहे थे दौड़ते टाइम, ठीक है। तो जब हम लोग रुकते हैं ना तो उस टाइम पे भाई बहुत जल्दी जल्दी ना शरीर कहता है ऑक्सीजन दे, ऑक्सीजन दे, हाँ जल्दी जल्दी ऑक्सीजन दे, तो वैसे हो जाती है हालत के बे यार अब नहीं हो रहा यार। तो इस तरीके से, इस तरीके से आपका जो है वो ऑक्सीजन जो है वो लैक ऑफ ऑक्सीजन के अंदर जो है वो आता है। इसके बाद बात करें एनर्जी आपकी रिलीज होती है एक क्लियर आ रहा है? हाँ, एनर्जी आपकी रिलीज होती है एक फॉर्म में जिसका नाम है आपका एटीपी। एटीपी एक आप मान सकते हो, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि हमारी इंडियन रुपी को हम लोग किस चीज़ में कहते हैं, आईएनआर में ना, वैसे आपका जो एनर्जी है वो कैलकुलेट होती है आपकी एटीपी में, जिसका नाम है एडेनोसाइल ट्राइफॉस्फेट। ये आपका जो है वो एटीपी है, यानी कि जैसे हम लोग कहते हैं ना इंडियन रुपीस, उसको हिंदी में कह देते हैं आईएनआर, ये हमारे देश की करेंसी है। वैसे मैं कह रहा हूँ कि एनर्जी की आपकी करेंसी है एटीपी। आपके अंदर 24 एटीपी है, मुझे 25 एटीपी ला करके दो, ऐसे मतलब एक तरीके से एग्जांपल ले लो कि 25 लाख रुपए ला करके दो, वैसे 25 लाख एटीपी ला करके दो, मुझे ज़रूरत है। वैसे आपका एटीपी एक करेंसी है जिसमें हम कैलकुलेट करते हैं आपकी एनर्जी को। इसके बाद बात करें प्लांट के अंदर रेस्पिरेशन किस तरीके से होता है, तो प्लांट में एरोबिक रेस्पिरेशन होता है। एक्सचेंज ऑफ गैसेस, एक सेकंड आपको दिख रहा है, हाँ, exchange of gases is performed through stomata in plant in day time. Plant release oxygen and consume, एक सेकंड यार, and consume carbon dioxide, but when photosynthesis नहीं होता तब प्लांट ऑक्सीजन लेते हैं और CO2 छोड़ते हैं। मतलब कि यहाँ पे कहा जा रहा है कि प्लांट जो आपका सांस लेते हैं यानी कि ऑक्सीजन लेते हैं, वो लेते हैं आपका स्टोमेटा द्वारा। मैंने आपको बताया था ना कि स्टोमेटा ही एक गैसेस को आदान प्रदान करता है, वैसे ही आपका जो है स्टोमेटा ही ऑक्सीजन को छोड़ता है और कार्बन डाइऑक्साइड को जो है वो अपने अंदर लेता है। इसलिए हम कहते हैं कि पेड़ को नहीं काटना चाहिए, वो कार्बन डाइऑक्साइड को अपने अंदर लेते हैं अपने खाने को बनाने के लिए। बट जिस टाइम पे, जैसे हम लोग कहते हैं ना कि रात के टाइम पे बरगद के पेड़ के नीचे मत सोया करो, भूत आता है, वो भूत वूत नहीं होता यार। उस टाइम पे वो ना CO2 को जो है वो छोड़ता है भारी मात्रा में और ऑक्सीजन को उस टाइम पे लेता है, क्योंकि उस टाइम पे फोटोसिंथेसिस की क्रिया नहीं होती, क्योंकि सनलाइट नहीं होता। अगर आप पूरे दिन सनलाइट को हमेशा प्लांट को देते रहो तो वो आपका कभी भी CO2 जो है वो नहीं छोड़ेगा, ये चीज़ का आप ध्यान दो। इसके बाद बात करते हैं आपके एनिमल के रेस्पिरेशन की, यानी कि हम लोग के रेस्पिरेशन की। तो animal consume oxygen and release carbon dioxide, same happen with the human being, सीधी सी बात है। ये बस समझ गए आपकी एनिमल ऑक्सीजन को लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं, और ह्यूमन बीइंग के अंदर भी यही होता है। Nostril help human being to inhale oxygen, fine air in nose filter the air inhaled, cartilaginous rings protect the air passage from collapsing. यानी कि आपके नोज के अंदर कुछ हेयर्स होते हैं, मतलब ऑक्सीजन के बारे में बताया गया, आपकी नाक के अंदर बताया गया है, वहाँ से आप इनहेल करते हो ऑक्सीजन को। फाइन हेयर होते हैं जो कि आपके एयर को फिल्टर कर करके जो है आपके शरीर के अंदर जो है वो पहुँचाते हैं। अब ऑक्सीजन आपके लंग्स के अंदर पहुँच गई है, जैसे आपने सांस ली, अब आपके लंग्स के अंदर पहुँच गया। अब उसके बाद क्या होगा, इन लंग्स, यहाँ पे दिख रहा है आपको, In lungs there are some tubes which has balloon like structure in the end which is called alveoli. This increase the surface for exchange of gases. मतलब कि आपके लंग्स के अंदर जैसी सांस जाती है वहाँ पर एल्वोली नाम का, कहाँ गया एल्वोली, एल्वोली नाम का एक ऐसा पदार्थ वहाँ पे मौजूद होता है, जब आप NCERT देखोगे तो उसके अंदर मिलेगा, जो कि आपके सरफेस को बढ़ा देता है कि आपके अंदर अच्छे से गैस जो है वो आ जाए। जैसे आप छाती फुलाते हो तो आपके शरीर के जो लंग्स है ना वो फूल जाती है, तो फूलाने का काम करता है आपका यहाँ पे एल्वोली। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। आपका रेस्पिरेशन अब कंप्लीट होता है। अब बात करते हैं आपके ट्रांसपोर्टेशन की, बहुत ही छोटा सा टॉपिक है। तो transportation in human being, transportation in plant. सबसे पहले ट्रांसपोर्टेशन क्या होता है? The transportation of food, oxygen and waste from one body part to other is called transportation. Simple, मतलब कि ट्रांसपोर्टेशन का मतलब होता है कि फूड ऑक्सीजन को हमारे एक बॉडी पार्ट से दूसरे बॉडी पार्ट के अंदर पहुंचाने का काम। जैसे आप खाना खाते हो तो आपके पेट के अंदर जाता है, लेकिन आपकी बॉडी एकदम एकदम से आपकी बॉडी निकल आई, तो वो बॉडी कैसे निकल आई, आपको वहाँ पे प्रोटीन कैसे पहुँचा, तो वो पेट में खाना तो पेट में गया, प्रोटीन पेट में गया, तो वहाँ तक कैसे पहुँचा, तो वहाँ से कुछ ऐसी चीज़ होती है जो कि आपके बाइसेप्स को ऐसे फुला देती है, वो होता है ट्रांसपोर्टेशन का काम। तो ट्रांसपोर्टेशन इन ह्यूमन बीइंग, सबसे पहले a fluid called plasma is perform this task, WBC and RBC transferred oxygen. नहीं समझ में आया, मैं समझाता हूँ हिंदी में। नोट, प्लाज्मा कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजनस वेस्ट, यानी कि सुनो, प्लाज्मा आपके carbon dioxide, nitrogenous waste, food को ट्रांसपोर्ट करता है। प्लाज्मा, ये प्लाज्मा नाम की चीज़ होती है जो कि आपके कार्बन डाइऑक्साइड को, नाइट्रोजनस वेस्ट को और आपके फूड को ट्रांसपोर्ट करने का काम करता है। आरबीसी यानी कि रेड ब्लड सेल, डब्ल्यूबीसी यानी कि आपका वाइट ब्लड सेल, ये आपके ऑक्सीजन को ट्रांसपोर्ट करते हैं आपकी पूरी बॉडी ऑर्गन के अंदर। ये बात आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद बात करते हैं आपके three things are required for this transportation in human being, यानी कि तीन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है आपके शरीर के अंदर ट्रांसपोर्ट करने के लिए। सबसे पहला एक पंपिंग ऑर्गन यानी कि एक मोटर की ज़रूरत पड़ती है जो कि होता है आपका हार्ट। दूसरा आपका नेटवर्क ऑफ ट्यूब यानी कि कुछ यहाँ पे पाइपों की ज़रूरत पड़ती है जो कि होती है आपकी नसें। तीसरा रिपेयरिंग सिस्टम, क्योंकि इनको ठीक करने के लिए प्लम्बर की ज़रूरत पड़ती है, तो वो भी आपके जो है वो बैठे होते हैं, मैं समझाऊंगा अभी। Human heart is a muscular pumping organ which is as big as our waist. It has four chamber to ensure that blood do not get mixed into one another. मतलब कि जो आपका ह्यूमन हार्ट होता है वो आपका एक ऐसा पंपिंग ऑर्गन है जो कि आपकी मुट्ठी के बराबर है, हम्म, आपकी मुट्ठी के बराबर, जिसके अंदर आपके चार चैम्बर्स होते हैं। चार चैम्बर्स का मतलब आप चार गेट मान सकते हो, ठीक है, जो कि ये इंश्योर करते हैं कि आपका ब्लड जो है वो मिक्स ना हो जाए। मतलब कि मैं आपको समझाता हूँ, आपका एक ब्लड होता है ऑक्सीजनेटेड ब्लड और एक होता है आपका डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड। डी ऑक्सीजनेटेड का आपको मतलब समझ में आ रहा होगा, जिसके अंदर ऑक्सीजन जो है वो मिला हुआ होता है या फिर मिक्स होता है या फिर बेकार होता है, ये होता है आपका डी ऑक्सीजनेटेड। ऑक्सीजनेटेड होता है जो अच्छा ब्लड होता है।
ये हमारी विस्ट जितना बड़ा होता है, हार्ट की बात की जा रही है, यानी कि मुट्ठी बराबर होता है, और human heart oxygenated and deoxygenated blood को ट्रांसपोर्ट करता है और इंश्योर करता है कि ये मिक्सअप ना हो। ये हिंदी के अंदर था। चार चैम्बरों के नाम क्या होते हैं, मतलब चार गेट होते हैं जो आपके हार्ट के अंदर, जो कि मिक्स होने से बचाते हैं कि ऑक्सीजनेटेड और डीऑक्सीजनेटेड मिक्स ना हो जाए। तो एक होता है आपका right ventricle, left ventricle, right arteries, atrium और लेफ्ट आर्टियम। बस भाई बहुत छोटे छोटे से नाम है। सबसे पहले बात करते हैं डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, वो क्या होता है? Deoxygenated blood travel from body organ to lungs, मतलब कि ये आपका पूरी बॉडी में से मतलब ट्रैवल करके लंग्स तक पहुंचता है, where carbon dioxide gets removed, जिसमें से आपका कार्बन डाइऑक्साइड को जो है वो रिमूव कर दिया जाता है, and oxygenated blood is supplied to body organ via heart, और उसके अंदर से जो आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड बचता है, जैसे डीऑक्सीजनेटेड ब्लड था वो आपका जो है लंग्स तक पहुंचता है। लंग्स क्या करता है, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर फेंकता है, और जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड जब बन जाता है वो, तो उसको आपकी बॉडी तक जो है वो पहुंचा देता है आपके हार्ट द्वारा। कैसे, मैं आपको एग्जांपल के साथ समझाता हूँ। पूरा एक डायग्राम बना हुआ है। ये आपका लंग्स है, ये लंग्स क्या करेगा, जो बेसिकली यहाँ से स्टार्ट होना चाहिए, लेकिन मैं आपको यहीं से समझाता हूँ। ये आपका लंग्स क्या करेगा, जो आपका ऑक्सीजनेटेड ब्लड है पल्मोनरी वेन द्वारा लेफ्ट आरटीएम तक पहुंचाएगा, जो कि आपका एक हार्ट का पार्ट है। अब आप कहोगे भाई हार्ट का डायग्राम बना देते, वो बनाता तो आपको समझ में नहीं आता, बहुत ही ईजी, मतलब ऐसा बना करके मत आना, ये ईजी आपको मैं समझाने के लिए जो है वो इस तरीके से बनाया हुआ है। तो लेफ्ट आरटीएम में जाएगा, लेफ्ट आरटीएम से आपका जो है वो नीचे की तरफ लेफ्ट वेंट्रिकल में जाता है, हार्ट का ये पूरा पार्ट। फिर लेफ्ट वेंट्रिकल से आपका जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड है वो पहुंचता है आपका अरोटा में, जहां से आपका अरोटा जाता है आपके बॉडी ऑर्गन तक, और सब जगह जो है आपका अच्छा वाला ब्लड जो है वो फैल जाता है। अब आपकी बॉडी ऑर्गन से जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड यानी कि वेना कैवा द्वारा जो पहुंचता है आपके यहाँ पे राइट आरटीएम में, वहां पहुंचा। राइट आरटीएम से फिर जाता है आपका राइट वेंट्रिकल, राइट वेंट्रिकल में, फिर राइट वेंट्रिकल से आपका ये ब्लड जाता है सीधा पल्मोनरी आर्टरी के द्वारा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लंग्स में, जहां से वो कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर जो है वो फेंक देता है। तो ये था आपका कंप्लीट। अगर आपको नहीं आया समझ में तो बैक करके देख लेना, बहुत ईजी है, बहुत ईजी, बहुत ज़्यादा ईजी है। अब इसके बाद arteries transport blood from heart to body organ and lung, यानी कि आर्टरीज मतलब आपका, अभी समझाता हूँ, आपके अंदर एक नस होती है जो कि आपका बॉडी ऑर्गन तक जो है वो ब्लड को पहुंचाती है और लंग्स तक पहुंचाती है। They have thick wall as blood pumped from heart flows at high pressure. इसकी वॉल जो है वो थोड़ी सी थिक होती है, जिसकी वजह से हाई प्रेशर में ब्लड जो है वो आपके उन ऑर्गन्स तक पहुंच पाता है जहां पे उसको पहुंचना है, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करें जैसे कि अगर हम बात करें कि काफ़ी घर हो, जैसे आपकी टंकी, जब हम मोटर ऑन करते हैं तो आपकी टंकी तक जो है एक मोटी सी पाइप लगी होती है जहाँ आपकी टंकी जो है वो पानी भर जाता है, वो एक मोटी पाइप होती है। अब बात करें उस मोटी पाइप से आपके छोटी छोटी पतली पतली पाइप जो है वो कनेक्ट होती हैं कहाँ पे, आपके घरों के अंदर जो पानी के अंदर नल आता है, काफ़ी छोटी छोटी जगह पे आपको जो है वो नल लगे होते हैं, तो वहाँ पर आपका पानी आता है, तो वहाँ पर आपके वेन्स लगे होती हैं आपके बॉडी के अंदर। Veins transport blood from body organ lungs to heart. They have thin wall as blood which flow from body organ and lungs has low pressure. मतलब जैसा आपकी बॉडी के अंदर जहाँ पे ज़्यादा प्रेशर की ज़रूरत है वहाँ पे मोटी पाइप लगी हुई है, जहाँ पे कम प्रेशर की ज़रूरत है वहाँ पे पतली पाइप लगी हुई है। सिंपल आपके भगवान ने बहुत अच्छी तरह बॉडी को डिज़ाइन कर रखा है। अब रिपेयरिंग का काम किस तरीके से होता है? Blood has platelet cell which are responsible for repairing work in our body by forming clot at the point of injury. Blood के पास प्लेटलेट सेल होती हैं जो कि रिस्पॉन्सिबल होती है आपके रिपेयरिंग, बॉडी के अंदर कोई चोट लग गई तो वहाँ पे क्लॉट बना देती हैं, जिसके बाद आपका जो है वो ब्लड जो है वो मतलब जो इंजरी है वो ठीक हो जाती है। Note, lymph is a tissue in blood which carries fat from intestine back into blood. ये आपको नोट कर लेना है कि लिम्फ एक ऐसा टिश्यू होता है जो कि फैट को कैरी करता है और पहुंचाता है ब्लड के अंदर इंटेस्टाइन, ठीक है। ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट, प्लांट के अंदर ट्रांसपोर्टेशन किस तरीके से होता है? तो plant need nutrition like nitrogen and phosphorus, it also absorb them from soil through root, xylem carries water. मतलब आपको समझाते चलता हूँ एक एक करके। प्लांट को ज़रूरत होती है नाइट्रोजन और फॉस्फोरस की, ये उसका ट्रांसपोर्टेशन का तरीका है। और नाइट्रोजन फॉस्फोरस उसको कहाँ से मिलता है? सॉइल से। सॉइल में कौन देता है उसको? केचुआ देता है। केचुए को ये लोग क्या देता है प्लांट? प्लांट केचुए को कुछ खाने को दे देता है। वो क्या है मैं आपको समझाऊँगा, बस इतना समझ जाओ कि केचुए को जो है वो खाने को कुछ दे देता है प्लांट, तो केचुआ जो है ना, ये केचुआ कीड़ा, ये इनको दे देता है nitrogen. It also absorb them from soil through root, ये आपको मैंने बता दिया, सॉइल में से लेते हैं ये लोग नाइट्रोजन और फॉस्फोरस को। जाइलम कैरीज वाटर, जाइलम नाम का एक बंदा होता है जो कि वाटर को कैरी करता है और मिनरल को कैरी करता है और आपके प्लांट के पार्ट्स तक पहुंचाता है। मैं आपको समझाता हूँ इसका मतलब, जब आप लोग पौधे के अंदर पानी डालते हो तो नीचे डालते हो, लेकिन ऊपर कैसे हरा भरा हो जाता है, ये बात आपने समझी है कभी? तो जाइलम नाम का एक बंदा होता है जो कि क्या करता है कि नीचे जाता है, कहता है भाई एक काम कर, पानी कितना है, पानी मेरे को दे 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 दे, तो पानी ऊपर तक एक एक घर में पहुंचाता है कि भाई आपका पानी ये लो, आपका पानी ये लो, ये लो, ये लो, आपका पानी है। तो एक एक जगह तक वो है मिनरल और वाटर जो है वो रूट से ले आकर के पहुंचाता है। कौन? जाइलम। ये जाइलम के वेसल है, डायग्राम अच्छा नहीं है लेकिन इतना समझ जाओ, ये वन वे का काम करता है, यानी कि नीचे से ऊपर जाने का काम करता है, ऊपर से नीचे नहीं आता। ये वाटर एंड मिनरल्स को ये ऊपर भेज रहा है। No walls and between cells, thick walls stiffened with lignin, ये आपका पूरा डायग्राम है। इसके बाद बात करें फोइलम, जाइलम का क्या काम होता है? वाटर और मिनरल को ऊपर लेके जाना। फोइलम का क्या काम होता है उसको देखो, phloem carries the product required for photosynthesis from leaves to other plant in this way xylem phloem and root ensure transportation plant. मतलब आपको समझाता हूँ, जाइलम का काम था कि वो नीचे से वाटर और मिनरल को ऊपर लेके जाएगा। फोइलम का काम होता है कि अब खाना पीना बन करके तैयार हो गया, अब एक काम कर, सबको प्लेट में लगा करके ना बिठा करके खिला दे। तो ये जो है ना फोइलम, ये आपके प्लांट के हर एक पार्ट में ना वो सारे के सारे फोटोसिंथेसिस के बने हुए, मतलब खाने को ये एक एक पार्ट को कहता है कि अब आके खा लो, या आपका खाना बन गया आप आके खा लो। तो सबको जाकर के खाना दे देता है कि चलो यार अपना खाना खा लो, बन करके तैयार हो गया था, तो मम्मी ने कढ़ी चावल बनाया था तो ये मैं कढ़ी चावल ला करके तुम्हें दे रहा हूँ। इस तरीके से जो है फोइलम का काम होता है। ये आप देख सकते हो, ये हर जगह जाते हो तो इसका ऊपर नीचे हर जगह का वे होता है, टू वे होता है ये, ठीक है, क्योंकि हर जगह पहुंचाना होता है, हर जगह इसको खाना देना बहुत मेहनत करता है ये प्लांट के लिए। अब बात करते हैं आपके एक्सक्रीशन वाले पार्ट की, जो कि छोटा सा पार्ट है। Excretory system human, excretion system in आपका plant. Human excretory system, the process in which nitrogenous waste is remove from our body is called excretion. मतलब कि वो प्रोसेस जिस प्रोसेस के द्वारा हमारे शरीर से नाइट्रोजनस वेस्ट जो है वो बाहर चले जाता है उसको हम एक्सक्रीशन कहते हैं। एक्सक्रीटरी सिस्टम इन ह्यूमन, किस तरीके से ह्यूमन के अंदर एक्सक्रीटरी सिस्टम काम करता है। एक चाहिए उसके लिए एक किडनी की ज़रूरत है, मतलब अगर हमें अपने वेस्ट को बाहर निकालना है उसके लिए किडनी की ज़रूरत है, यूरिटर की ज़रूरत है, यूरिटर की ज़रूरत है, यूरिनरी ब्लैडर की ज़रूरत है, यूरेथ्रा की ज़रूरत है। तो ये पांच चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है। सबसे पहला, urine is formed in kidney, हमारे किडनी के अंदर जो है वो यूरिन पैदा होता है। It is stored in urinary bladder, और यूरिनरी ब्लैडर के अंदर आपका ये स्टोर होता है via ureter. Finally it is remove from urethra, finally वो आपका बाद में जाकर के यूरेथ्रा से जो है वो रिमूव हो जाता है। कैसे आपको दिख रहा है यहाँ पे, ये आपकी किडनी है, ये आपका यूरेटर है पाइप, यहाँ पर आपका यूरिनरी ब्लैडर है, जहाँ पे आकर के आपका जो यूरिन है वो इकट्ठा होता है, तो अभी आपको प्रेशर आता है, फिर यूरेथ्रा के द्वारा आपका जो है वो बाहर निकल जाता है। यूरिन बनता कैसे है? Our body has waste like urea and uric acid. हमारी बॉडी के अंदर यूरिया और यूरिक एसिड होते हैं, ठीक है, वेस्ट होता है वो, मतलब खराब चीज़ होती है। When excess water in the body is added to this wastage, मतलब बहुत ज़्यादा वाटर जो है इन एसिड के अंदर जब मिल जाता है तो यूरिन फॉर्म होता है। Kidney has some filtration unit called nephrons, they absorb useful nutrition like amino acid and carbohydrate. But kidney के अंदर कुछ फिल्ट्रेशन भी होती है जो यूरिन में से भी अच्छी चीज़ें निकाल लेती है, यानी कि अमीनो एसिड और कार्बोहाइड्रेट्स आपका निकाल लेती है। उसके बाद आपका यूरिन जो है वो बाहर निकल जाता है। इसके बाद आपका, अ, ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट होगा पक्का। हाँ, oxygen is a waste of plant which is releasing during photosynthesis. मतलब कि एक्सक्रीशन का मतलब होता है कि ऑक्सीजन का वेस्ट होता है, प्लांट का वेस्ट होता है आपका ऑक्सीजन, ये बात आपको पता होनी चाहिए। और ये आपका कब निकलता है? जब फोटोसिंथेसिस होता है। लेकिन आप कहते हो कि यार रात के समय तो वो ऑक्सीजन लेने लगते हैं, तो रात के समय वो इसलिए लेते हैं क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है कि ऑक्सीजन उनका वेस्ट तब होता है जब फोटोसिंथेसिस हो रहा हो, जब सनलाइट हो उनके पास। अगर उनके पास धूप नहीं है तो वो ऑक्सीजन को ही लेंगे हमारी तरह, सीधी सी बात है। Transportation remove excess water of plant, और ट्रांसपोर्टेशन में उनका जो है वो एक्सेस जो ज़्यादा वाटर है वो उसको रिमूव कर देते हैं।
Fallen leaves also contain plant waste, plant also their waste in soil near them. मतलब कि जो उनकी फूल पत्ती झड़ जाती है वो भी उनका एक तरीके से वेस्ट होता है, ये बात आपको पता होनी चाहिए। और उनके सॉइल के अंदर आप जाकर के देखोगे वहाँ पर भी वो अपने वेस्ट को जो है वो रिलीज़ करते हैं। तो ये चैप्टर आपका यहाँ पे कंप्लीट होता है। जिस बंदे को एनिमेशन की ज़्यादा ज़रूरत होती है, जो बंदा यहाँ तक आ चुका है, मैं उनसे एक ही चीज़ कहना चाहता हूँ, यार एनिमेशन के चक्कर में मत पड़ो। मैं तुम्हें इस साल के एंड तक इन्हीं के नोट्स बनवा के एप्पल आईपैड के अंदर बहुत ही डिज़ाइन वाले नोट्स, यही चीज़ के बेस्ट तुम्हें दे दूंगा। अभी मेरे पास रिसोर्सेज नहीं है, मैं सीधे बता देता हूँ, मैं क्यों झूठ बोलूँ आपसे कि मैं ऐसे कर रहा हूँ, नहीं है मेरे पास रिसोर्सेज, तो मैं आपको अभी नहीं दे सकता ना। आई मतलब आ, मतलब एक तरीके से बनवा करके एक स्मार्ट बोर्ड के अंदर मैं नहीं दे सकता अभी। जब होगा तो मैं डेफिनेटली दे दूंगा, मैं ऐसी बात नहीं करूँगा कि यार मैं बहुत गरीब, मैं ऐसी बात ही नहीं करूँगा। जो है उसमें आपको पढ़ा रहा हूँ, क्योंकि मेरा काम है आपको पढ़ाना और बेस्ट वे के अंदर एक्सप्लेन करना। मैंने जिस तरीके से एक्सप्लेन करा बहुत बेस्ट वे था, और जो बच्चे को समझ में आएगा वो समझ जाएगा कि यार बेस्ट है, और, और लेक्चर को जा करके देखेगा चैनल पे। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।